Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप Virtual Machine डिलीट करते हो, लेट्स से आपने अपने लैब में प्रैक्टिस करी और प्रैक्टिस करने के बाद आप डिलीट करते हो, तो देखिए सबसे पहला पॉइंट तो है कि आप जब भी लैब करो तो आप उसको रिसोर्स को डिलीट कर दो, क्योंकि आप लैब में एक तो देखो कोई तो उसका इम्पैक्ट होने वाला है नहीं, राइट। दूसरा ये है कि आपको आपके पास जो बैलेंस फ्री ट्रायल में आपको क्रेडिट मिलता है तेरह हज़ार का, वो आपका तीस दिन तक बचा रहेगा, ओके। हालांकि इतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता है, वो डिपेंड करता है कि आपने रिसोर्स किस टाइप का, कौन से टीयर का यूज़ किया है, या Virtual Machine अगर बनाया तो कौन सा साइज़ का बनाया है, उसके ऊपर डिपेंड करता है। बट बेस्ट, बेस्ट प्रैक्टिस ये है कि आप यूज़ करो, प्रैक्टिस करो लैब में और उसके बाद अपने सारे रिसोर्सेज डिलीट कर दो। तो अभी इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि Virtual Machine जब आप डिलीट करते हो स्पेशली, तो कई लोग क्या करते हैं कि Virtual Machine यहाँ से जो है डिलीट कर देते हैं और Virtual Machine डिलीट हो जाता है। लेकिन कई लोग इस मैसेज को नहीं पढ़ते हैं, वो सिंपल सा यस कर देते हैं। ये मैसेज क्या बोल रहा है कि Virtual Machine तो आपका परमानेंटली डिलीट कर देगा, लेकिन जो उससे एसोसिएटेड रिसोर्स जैसे कि डिस्क हो गया, वर्चुअल नेटवर्क हो गया, और भी जो हो गया जैसे कि पब्लिक आईपी अटैच होता है या फिर नेटवर्क सिक्योरिटी ग्रुप अटैच है, वो डिलीट नहीं होगा और वो आपको मैनुअली डिलीट करना पड़ेगा। तो कहने का मतलब ये है कि अगर मैं यहाँ से Virtual Machine डिलीट करता हूँ तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये जो पब्लिक आईपी है ये भी डिलीट हो जाएगा, ये वर्चुअल नेटवर्क भी डिलीट हो जाएगा, या फिर, अ, जो भी है मेरा सबनेट डिलीट हो जाएगा, या फिर मेरा जो डिस्क अटैच है वो डिलीट हो जाएगा। नहीं, अगर आपने Virtual Machine डिलीट किया और बाकी चीज़ डिलीट नहीं करी तो आपको चार्ज लगेगा। कौन सा चार्ज लगेगा? जो भी आपने जो डिस्क है अंडरलाइंग, अ, हार्डवेयर में जो उनका डिस्क पड़ा हुआ है स्टोरेज का, उसका आपको चार्ज लगता रहेगा। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, मैं लेट से यहाँ से डिलीट करता हूँ Virtual Machine, okay. Virtual Machine मेरा तुरंत डिलीट हो जाएगा, कुछ सेकंड लेगा या एक दो मिनट लेगा, लेकिन उसके जो रिसोर्सेज हैं जो उससे अटैच है, जैसे कि नेटवर्क इंटरफेस कार्ड हो गया आपका, या फिर डिस्क हो गया, वो सब का सब डिलीट नहीं होगा, या पब्लिक आईपी हो गया, या फिर आपका वर्चुअल नेटवर्क हो गया, ये सब डिलीट नहीं होगा, ओके। तो आपका इनका कॉस्ट लगता रहेगा, जो भी कॉस्ट माइक्रोसॉफ्ट लेगा उसका कॉस्ट लगेगा आपको, ओके। तो इसको डिलीट होने देते हैं, ये अभी Virtual Machine डिलीट कर रहा है, यानी कि आपका कंप्यूटर रिसोर्सेज डिलीट कर रहा है सिर्फ ये, उससे अटैच बाकी के रिसोर्स डिलीट नहीं कर रहा है। इस बात को ध्यान रखिए बस आप। तो प्रोडक्शन इन्वायरमेंट भी कभी आप, आप जैसे Decommission करते हो सर्वर, राइट, तो आप सिंपल से यहाँ डिलीट करोगे तो ऐसा नहीं चलेगा, आपको उसके, उससे अटैच जो रिसोर्सेज है वो भी डिलीट करने होंगे आपको। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं मेरा Virtual Machine जो है सक्सेसफुली डिलीट हो गया है, और मैं यहाँ पर जाता हूँ Virtual Machine पे, रिफ़्रेश मारता हूँ, मेरा Virtual Machine चला गया यहाँ से, ओके। ये थोड़ा टाइम लेता है रिफ़्रेश होने में, मैं इसको एक बार रिफ़्रेश कर देता हूँ फिर से।
तो ये देखते हैं। ओके, अभी भी ये रिफ्लेक्ट नहीं हुआ है मेरा। यहाँ से Virtual Machine जाने में थोड़ा टाइम लगता है इसको पोर्टल पे, बट यहाँ देखिए मेरा यहाँ पर अब गायब हो गया virtual machine V M zero zero one जो मैंने डिलीट किया था। तो मैं जाता हूँ अपने रिसोर्स ग्रुप में, जिस रिसोर्स ग्रुप में मैंने Virtual Machine बनाया था। ओके, तो मैं रिसोर्स ग्रुप में गया, तो यहाँ पर देखिए आप, मेरे Virtual Machine को डिस्क अटैच था एक ऑपरेटिंग सिस्टम डिस्क, वो डिलीट नहीं हुआ। निक कार्ड भी डिलीट नहीं हुआ है, पब्लिक आईपी अटैच था वो भी डिलीट नहीं हुआ है, वर्चुअल नेटवर्क था वो भी डिलीट नहीं हुआ है। ओके, तो ये सब आप सारे के सारे रिसोर्सेज आपको डिलीट करने होंगे एक्सेप्ट वर्चुअल नेटवर्क को, क्योंकि हो सकता है कि वर्चुअल नेटवर्क में आपके किसी और वीएम को भी अटैच हो रखा होगा वर्चुअल नेटवर्क। तो मेक श्योर वर्चुअल नेटवर्क तभी डिलीट मारना अगर आपका उसके अंदर एक ही वीएम अटैच है, एक ही Virtual Machine को आईपी मिल रहा है वहाँ से और कहीं यूज़ नहीं हो रहा है तो ही डिलीट मारना, अदरवाइज मत डिलीट मारना। बाकी रिसोर्सेज आप डिलीट मार सकते हो, जैसे पब्लिक आईपी हो गया या फिर वर्चुअल नेटवर्क कार्ड हो गया या फिर जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम डिस्क या डेटा डिस्क होगी। सो गाइज, इस बात का बहुत ध्यान रखना डिलीट करने के टाइम पे कि पहला, जब भी Virtual Machine डिलीट मारो तो उससे रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट जो भी उसके जो रिसोर्सेज अटैच थे, specially public IP, network interface और डिस्क, ये तो आपको डिलीट मारना ही मारना है उसके साथ, ताकि आपका अननेसेसरी इनका कॉस्ट ना बढ़ता जाए। ओके, तो ये वीडियो में बताना ये बहुत ज़रूरी था, क्योंकि कई लोग सिर्फ वीएम डिलीट मारते हैं तो उनको लगता है कि हमने VM Decommission कर दिया प्रोडक्शन इन्वायरमेंट में। नहीं तो कस्टमर क्या बोलेगा, अगर वीएम डिलीट मार दिया तो मेरा कॉस्ट क्यों आ रहा है, ये रिसोर्स कौन सा है, ये डिस्क किसकी है ये। तो ये सब ट्रैक करने में बहुत डिफ़िकल्टी होती है। इसीलिए जब भी आप प्रोडक्शन इन्वायरमेंट में डीकमीशन करो, आप पोर्टल से डिलीट करो, तो आप उससे एसोसिएटेड जो भी रिसोर्सेज है उनको डिलीट करो। सो गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं आने वाले टाइम पे और ज़्यादा वीडियोस अपलोड करता रहूँ और आपको डीप डाइव में जो भी ऑप्शंस हैं, फीचर्स हैं, हर एक ऑप्शंस के बारे में आपको बताता रहूँ। सो गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for thanks for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।